मेरे प्यारे देश्वासियों ये नवरात्र का समय है शक्ति की उपासना का समय है आज भारत का जो सामर्त नए सिर्थ से निखर कर सामने आ रहा है उसमें बहुत बड़ी भूमी का हमारी नारी शक्ति की है हाल फिलहाल ऐसे कितने ही उदारान हमारे सामने आये हैं आपने सोशल मेडिया पर एशिया की पहली महिला लोको पाइलेट सुरेखा यादव जी को जरूर देखा होगा सुरेखा जी एक और किर्तिमान बनाते हुए बंदे भारत एक्सप्रेस की भी पहली महिला लोको पाइलेट बन गई है इसी मही ने प्रोडूसर गुनित मौंगा और डायरेक्टर कार्ति की गोंजाल लुईस उनकी डॉक्यूमेंटरी एलिफन्ट विस्परर ने ओसकर जीत कर देश का नाम रोशन किया है देश के लिए एक और उपलब्दी भाबा अटोमिक रिस्टर सेंटर की साइन्टिस्ट बेन जोतिरमई महंती जी ने भी हासिल की है जोतिरमई जी को केमिस्ट्री और केमिकल एंजिनिरिंग की फिल्ड में आयू पी एसी का विशेस अवर्ड मिला है इस वर्ज की शुरुवात में ही भारत की अंडर-19 महिला क्रिकेट टीम ने T20 वर्ल कप जीतकर नया इतिहास रचा अगर आप राजनीती की और देखेंगे तो एक नई शुरुवात नागालेंड में हुई है नागालेंड में 75 वर्षों में पहली बाद दो महिला विधायक जीतकर विधान सहबा पहुँची है इन में से एक को नागालेंड सरकार में मंत्री भी बनाया गया है यानि राज्य के लोगों को पहली बाद एक महिला मंत्री भी मिली है साथियों कुछ दिनों पहले मेरी मुलाकात उन जावाज बेटियों से भी हुई जो तूर्किये में विनासकारी भूकम के बाद वहां के लोगों की मदद के लिए गई थी ये सभी NDRF के दस्ते में शामिल थी उनके साहस और कुसलता की पूरी दुनिया में तालीफ हो रही है भारत ने UN मिशन के तहट शांती सेना में बुमेन अउनली प्रेटून की भी तहनाती की है आज देश की बेटियां हमारी तीनों सेनाओं में अपने शावर्य का जंडा बुलंद कर रही है ग्रूप केप्टन शालीजा धामी कमबेट युनिट में कमांड एपन्टमेंट पाने वाली पहली महला वायुसेना अधिकार्य बनी है उनके पास करीब तीन हजार घंटे का फ्लाइंग एक्स्पिरियंस है इसी तरह भारतिय सेना की जाबाज केप्टन सिवा चोवान सिया चीन में तैनात होने वाली पहली महला अधिकारी बनी है सिया चीन में जहां पारा माइनस सिक्ष्टी डिगरी तक चला जाता है वहाँ शिवा तीन महनों के लिए तैनात रहेगी साथियों यह लिस्ट इतनी लंबी है कि हाँ सब की चर्चा करना भी मुश्किल है ऐसी सभी महला है हमारी बेटियां आज भारत और भारत के सपनों को उर्जा दे रही है नारी शक्ति की यह उर्जा ही विक्षित भारत के प्राणवायू है